तरह हो गई हमने मीडिया अडिया से आपकी जिम्मधार थे बात की और फिर वहां से हम किठोर गए किठोर से हम मिने खाल से हमने तीन बज़े से 3.45-3.50 तक हमने वहां पर पैदल दोरा किया फिर हमारे नुमान रोफिल साब के घर में हम गए वहां पर फड़ाबत लंच का च अजनमतों करके नमास पड़े और वहां दिल्ली आने के लिए जब हम इस विल्कुवा के पास जो टोल गेट है वहां पर हम पहुंचे हमारे साथ चार गाड़िया थी हमारी गाड़ी के सामें हाजी साब की डाटा सफारी थी जो पीछे आपके और हमारी गाड़ी की पीछ और दो पॉस्टिनर तो जैसा हम टोल गेट के खरीब गाड़ी स्लो हो जाती है बारिकेट होता है तो एक बड़ी धाम से आवाज आई तो हम बोले क्या हुआ पिर दूसरी आवाज आई तो हमारे साथ जो गाड़ी में हमारे दोस्त गाड़ी चला रहे थी आमीन खान बोले भ साइड के ऊपर दो होल्स के निशाने एक गोली शायद और एक निशाने लेफ साइड मटगाट के ऊपर हम जब गाड़ी से आगे बढ़े तो हमारे क्योंकि हमारी गाड़ी से गाड़ी को में पुश्किया थी हमारा राइट साइड का टैर पंचर हो गया फिर एक माइक फ् तो हमारे एक्स मेर माजित थे उसके ड्रैवर नेक फूटर पर गाड़ी चला इसे ल Aug बड़ा भी गया हमारी एलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया से ये गुजारिश है कि इसकी इंडिपेंडेंट जांच करवाई जाए और ये कौन है लोग किसका दिमाग है इसके पीछे और आखिर क्यूं ये हमला हुआ किसने ये कॉंस्परेसी की ये जानना बहुत जरूरी है और ये और और हम स्टेट गावर्मेंट और मोडी गावर्मेंट दोनों से कह रहे हैं कि ये इनकी जिम्मेदारी है कि वो इंडिपेंडेंट जांच करवाएं और इसके पीछे दिमाग किसका है आखिर ऐसे कैसे हो सकता है कि टोल गेट के उपर ये लोग चार-चार रॉंड फा मगर आज ये हुआ है अभी देखिए हम तो क्या आप उम्मीद करते हैं कि ने मुझे मुझे देखिए देखिए हमको कई बार लोग धंकी देते हैं कई बार बहुसी बातें करते हैं प्रियागराज में जो धरम संसद हुआ वहां पर भी हम पर काफी गालियां दी गई और पिर आपके हमारे घर पर अभी हम कई मरतबा हमला हुआ तो अब ये सरकार का काम है कि इंडिपेंडन्ट जाज करवाएं और इसका सही तरीकिन को पकड़ा जाए जरूर पारलिमेंट है स्पीकर साफ से मिलेंगे स्पीकर साफ से बात करेंगे हम एलेक्शन कमिशन को भी ले कंडेमनेबल है बलके तो सबको सोचना पड़ेगा कि आखिर ये कौन लोग हैं जो इतनी हिम्मत करके गोली भी चला रहे हैं और ये सब फरकतें करते हैं अब नहीं मालू मुझे अगर अगर ये लोग ये मारने वाले अगर ये समझ रहे हैं कि हम पीचे हट जाएंगे हम डर जाएंगे हम शुरू दिन से कह रहे हैं कि जब तक हमको अल्ला जिन्दा रखेगा हम जिन्दा रहेंगे जिस दिन हमारा वक्त आएगा हम चले इस तरह से गोली चलाने से हमारे ना हौंसले हिम्मत में कमी आएगी बलके इंशाला और हौंसले हिम्मत बढ़ेगी और हमारा मानना है कि जब अल्ला बचाना चाहता है मगर ये कौन ताखते हैं और कैसे उत्तर परदेश में ये इस तरह की हरकत हो रही है ये तो जनता को भी आएगी वे इस बच्छोंग से एक एक प्रेगना है ये ये भाने दाना तो रही है कि अनता कर अएगी है ये जेगेगी उन्या है ये व्मत में ऌना येगी पिरागी दिलेता है ये ये रही है उन्या हिएगी जोल्ग का सस्राव